एवरी मंडे टेस्ट होगा, एवरी मंडे टाइम होगा चार से पाँच। इस मंडे को अगले मंडे का टेस्ट सब्जेक्ट या चैप्टर बता दिया जाएगा। चार से पाँच जो है ये टाइम फिक्स मैंने किया है कि हर मंडे चार बजे से पाँच बजे तक जो है आपकी एग्जाम होगी एक घंटे। टेलीग्राम पर पेपर आएगा, पीडीएफ फॉर्मेट में आएगा, उसमें एक पासवर्ड होगा, पासवर्ड भी मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा। और उसी के साथ हर मंडे को एक वीडियो भी अपीयर होगा टेस्ट सीरीज का, जिसमें मैं कोशिश करूंगा आपको लिंक प्रोवाइड करने की, क्वेश्चन पेपर और पासवर्ड। जो बच्चे टेलीग्राम पर नहीं आ सकते फिर उनको डाउनलोड करना पड़ेगा, लेकिन मैक्सिमम आप टेलीग्राम पर आओ। मैंने मैथ्स के हर एक चैप्टर के हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड किए हैं। मैं फिर से आपको सारे हैंड रिटन नोट्स जो है टेलीग्राम पर के ग्रुप में फिर से भेजने वाला हूँ, ठीक है। और जो चैप्टर्स हो चुके हैं जैसे कि लॉजिक, मैट्राइसेस, Differentiation, वो चैप्टर के जो टेस्ट है वापस से मैं आपको सेंड करूंगा। आप अपने टाइम टेबल से बीच में मंडे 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 के बीच में वेडनेसडे वगैरह को खुद का टेस्ट खुद ले लेना। इसके लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है। जैसे आप लोग व्हाट्सअप चलाते हैं ना बेटा, व्हाट्सअप, तो व्हाट्सअप के जैसा ही टेलीग्राम होता है, बिल्कुल व्हाट्सअप जैसा फ्री होता है। आप प्ले स्टोर में जाओ, टेलीग्राम डालो, ओके, और टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करो। और टेलीग्राम ऐप के अंदर आपको Dinesh Sir सर्च करोगे तो अपना चैनल आ जाएगा। Dinesh Sir फ्री है बिल्कुल, उसको ज्वाइन करना है चैनल को। वहां पर सारे वीडियो के नोटिफिकेशन और जो भी आगे होने वाला है वो मैं बताते रहता हूँ। और एक HSC Science DG करके आप डालोगे ना कोड HSC Science DG, तो हमारा ग्रुप आएगा ट्वेल्थ का, HSC Science Toppers 100% इस तरह से, ओके, मिशन 100%। तो वो ग्रुप आपको ज्वाइन करना, वहां पर सब कुछ आएगा। एक घंटे की एग्जाम होगी, मंडे टू मंडे एग्जाम होगी, एक घंटे की एग्जाम होगी। ये जो एग्जाम होगी 25 मार्क्स की एग्जाम होगी, 25 मार्क्स की एग्जाम होगी। सिर्फ एमसीक्यू एग्जाम नहीं होगी, एमसीक्यू होंगे। जैसे कि आप जानते हो मैथ्स के अंदर दो दो मार्क्स के एमसीक्यू होते हैं, तो यहाँ पर आपको दो दो मार्क्स के एमसीक्यू होंगे, तीन मार्क के क्वेश्चन होंगे, चार मार्क के क्वेश्चन होंगे, टोटल 25 मार्क का पेपर होगा। मैं आपको खुद से खुद से सेलेक्ट किए हुए क्वेश्चन, कोई सॉफ्टवेयर द्वारा नहीं, कोई बनाया हुआ पेपर कहीं का रेडीमेड नहीं, मैं खुद क्वेश्चन पिक करूंगा। और जितने भी टाइप के क्वेश्चंस होंगे, हर टाइप के क्वेश्चन होंगे, दो मार्क के, तीन मार्क के, चार मार्क के, एमसीक्यू होगा, बड़े क्वेश्चंस होंगे, छोटे क्वेश्चंस होंगे। और जो क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वैसे क्वेश्चंस दूंगा। ऐसे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे जिसकी प्रैक्टिस करने के बाद लगभग आपका वो चैप्टर रिवीजन हो जाएगा। ठीक है सर, रिवॉर्ड पण पाहिजे, वेदांत म्हणतो देऊया आपण, विदा करूया आपण काहीतरी। तुम्हारे लिए मैं रिवार्ड का भी सिस्टम रखूंगा, कुछ तो करूंगा, लेकिन उसके लिए कुछ तो एक बोलते हैं ना सिस्टम बनाना पड़ेगा। मुझे कैसे पता चलेगा किसको कितना मार्क्स आया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं।
मोस्ट लाइकली अगर आप ये टेस्ट सीरीज रुपीज फोर्टी थ्री, पैसे की क्यों बात करो, फ्री है बेटा, फ्री है, फ्री है। अच्छा रिवॉर्ड के लिए पैसे की बात करो, हाँ मैं दूंगा ना रिवॉर्ड, गिव अवे करने वाला हूँ मैं, एक लाख पे करना था नहीं कर पाया, लेक्चर्स में बिजी रहेगा, दो लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं। जो ये टेस्ट सीरीज अपीयर करेगा, अभी यहाँ पर कुछ क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं जो रिड्यूस सिलेबस में से आए हो सकता है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा, क्लैश क्लैशिंग आईडी बोलते हैं कि रिड्यूस सिलेबस आएगा ना, चलो मैं कोशिश करूँगा कि आपको रिड्यूस सिलेबस से क्वेश्चंस ना दूं, मैं कोशिश करूंगा कि आपको रिड्यूस सिलेबस से इस साल के लिए क्वेश्चन ना दूं, ठीक है, चलेगा। तो आपका जो रिड्यूस सिलेबस है आप नहीं पढ़ोगे तो चलेगा। अभी कल का जो पेपर रेडी है मेरे पास, मैंने जो बनाया है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का, और वो मैं कल रिलीज करूंगा चार बजे। आपको एक घंटे के लिए एग्जाम देना होगा। आपको एक हफ्ते पहले पता चल जाएगा, एक हफ्ते पहले पता चल जाएगा कि एग्जाम कौन से चैप्टर का होने वाला है, और आपको एक हफ्ते का टाइम मिलेगा और आपको टॉप करना है, आपको टॉप करना है। एग्जाम के लिए एक हफ्ता काफ़ी है ना, एक हफ्ते एक हफ्ते में अच्छे से उस चैप्टर की प्रैक्टिस करना, और जो रेगुलर चैप्टर चल रहा है उसकी भी प्रैक्टिस करना। इसके बाद अब टेस्ट होगा कैसे, जैसे मैंने बताया कि आ, मैं आपको एक क्वेश्चन पेपर पीडीएफ के फॉर्म में मेरे हाथ से बनाया हुआ, मेरे द्वारा चुने हुए क्वेश्चंस होंगे, उसका एक पासवर्ड होगा पीडीएफ का, जिसने पहले एग्जाम दी थी हमारी टेस्ट सीरीज स्टार्टिंग में, कभी जब अपने चैनल पर मई जून में मैंने टेस्ट सीरीज रखी थी तो उसमें लॉजिक, मैट्राइसिस और Differentiation की मैंने टेस्ट ली थी, आपने दी थी। तो अब आगे के चैप्टर्स होंगे, जिन्होंने पहले का एक चैप्टर्स नहीं दिया उनके लिए मैं वापस से रीपोस्ट कर दूंगा, ओके। और जो बच्चे कॉमर्स में हैं, इलेवन ट्वेल्थ कॉमर्स, उनके थोड़े से चैप्टर मुझे कवर करने दो, फिर टेस्ट रखता हूँ। जो इलेवेंथ साइंस के बच्चे हैं वो अभी पढ़ना शुरू किए हैं, आपके लिए भी थोड़े दिनों के बाद टेस्ट चालू होगा। टेंथ के लिए नेक्स्ट वीक से मैं टेस्ट सीरीज चालू कर रहा हूँ, ओके। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, देखो सबसे बड़ी बात यहाँ पर है कि टेस्ट सीरीज होने के बाद आपका जो पेपर है वो किस तरह से चेक करना होगा और किस तरह से मुझे पता चलेगा। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, टेलीग्राम में एक पोस्ट डालूंगा, एक वोटिंग डालूंगा कि किसको कितने मार्क्स मिले, आपको वो सेलेक्ट करना होगा। आप चाहिए तो टेलीग्राम में अपना पेपर मुझे भेज सकते हो, आपका जो पेपर है उसको स्कैन करना, एडोब स्कैन करके एक ऐप होता है, या तो कोई भी एक जो ऐप होगा उस ऐप का यूज़ करके पीडीएफ बनाएंगे। कैसे ऐप होते हैं ना बहुत सारे, जैसे कैम स्कैनर था बट वो चाइनीज़ था, वो मत यूज़ करना। एडोब स्कैन है या इंडियन बहुत सारे ऐप है, उससे आप स्कैन करना, एक ही पीडीएफ फाइल बनाना सारे पेजेस की, ऐसे चार पांच पेज मत भेज देना, कितने पेज देखूंगा, एक पीडीएफ होगा तो मैं देख लूंगा आपका। और आपको सेल्फ इवेल्युएशन करना है। सबसे पहले तो जब एक घंटे की एग्जाम दोगे चार से पाँच के बीच में, टाइमिंग परफेक्ट होना चाहिए चार से पाँच, पहली बात। चार बजे पेपर दोगे, चालू करोगे, पाँच बजे तक एक घंटे में हो जाना चाहिए पेपर। और एक घंटे के अंदर ईमानदारी से पेपर देना है, चीटिंग नहीं करना है। हो सकता है आपके पास डाइजेस्ट हो या हैंड रिटन सोल्यूशन मेरा दिया हुआ हो, चलेगा, लेकिन यहाँ पर देखो आपको कोई ये नहीं है, कोई देखने वाला नहीं है। बोलते हैं ना कि मैं ऐसी जगह जाके चीटिंग करूँगा जहाँ पर मुझे कोई देख ना ले, अरे लेकिन ऐसे कोई जगह ही नहीं है, ऊपर वाला सबको देखता है। तुम अकेले में अगर गलत काम करोगे तो तुम्हारा दिल क्या बोलेगा। हाँ तुमको चलो 25 में से 25 मिल गए, लेकिन तुमको खुद को पता रहेगा ना यार मैंने चीटिंग किया था, एक क्वेश्चन मैंने देखा था। ईमानदारी से करना, क्योंकि देखो यहाँ पर वन वे कम्युनिकेशन हो रहा है। यूट्यूब पर आप मुझे देख रहे हो, मैं आपको नहीं देख पा रहा हूँ, तो करना क्या है आपको कि उसका पीडीएफ बनाना है और मुझे टेलीग्राम पर पर्सनल भेजो। पर्सनल कैसे भेज पाओगे? पर्सनल ऐसे भेज पाओगे कि जिस ग्रुप में आप हो उस ग्रुप में एडमिन करके मेरा नाम लिखा होगा डीजी करके, डीजी शॉर्ट में, उस नंबर पर या उस प्रोफाइल पे टेलीग्राम पे मुझे भेजना, कांटेक्ट करना। और मैं कोशिश करूंगा पाँच से छः का जो टाइम होगा उस एक घंटे के दौरान जितने पेपर आए होंगे उनको मैं रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। जो लेट आएंगे वो नहीं देख पाऊंगा, मैं अपना एक घंटा फिक्स रखूंगा जितने पेपर मुझे आएंगे। और उसके बाद आपके जो मार्क्स आएंगे आप खुद से इवेल्युएट करोगे। एक बार आपने पेपर मुझे भेज दिया, फिर अपने पेपर को खुद से ही चेक करो, या तो आपके साथ कोई और आपका दोस्त है, समझो आप दो लोग पढ़ाई कर रहे हो, फ्रेंड हो, आप दोनों एक दूसरे का पेपर एक्सचेंज कर लो, उसका पेपर आप चेक करो, आपका पेपर वो चेक करेगा, ईमानदारी से करो और फिर देखो कि आपका फ्रेंड आपको कितने मार्क्स देता है और आप उसको कितने मार्क्स देते हो, जो भी है उसकी गलतियां बताओ। ये एग्जाम प्रैक्टिस के लिए होगी, इसमें ऐसा नहीं कि मुझे आउट ऑफ लाना है। ये एग्जाम इसलिए होगी कि भाई मेरी गलती क्या है मुझे बताओ, कि मुझे मुझे कहाँ से गलत हो रहा है, मेरे मार्क्स क्यों कट रहे हैं, क्योंकि ये बोर्ड एग्जाम तो है नहीं, ये बोर्ड एग्जाम तो है नहीं, समझ में आ रहा है। बोर्ड एग्जाम में तब सक्सेसफुल हो जाओगे जब आपको सारी गलतियां पहले से पता चलती रहेगी। तो आपके फ्रेंड्स को ये बोलना है जो आपका पेपर चेक करेगा कि भाई मेरी कोई भी गलती होगी उसको राउंड कर, अगर मेरा मार्क्स कटता है तो काट, मैं भी तेरा मार्क्स कट करूंगा, सारी गलतियां जो है स्पॉट करने दो और देखो उसको Next Exam में वो गलती मत होने देना, अवॉइड कर। ऐसे करते करते आप अपना एरर एनालिसिस करोगे, आपको पता चलेगा कि मुझसे क्या गलतियां होती हैं। अपना पेपर जब हम खुद चेक करते हैं ना तो प्रॉब्लम होता है कि हमें अपनी गलतियां दिखती नहीं, हमें लगता है वो चीज़ सही है, हमने लिखा था, हमने सही लिखा था, बट जब दूसरा कोई देखता है ना उसको पता चलता है अरे बाबा तूने ये गलत लिखा है। दो माइंड अलग अलग है ना, इसलिए आप अपने किसी एक फ्रेंड के साथ जोड़ी बना लेना, पेयरिंग, कि बाबा हम दोनों एग्जाम देंगे, मेरा पेपर जब होगा तो मैं तुझे एक्सचेंज करूंगा, तेरा पेपर मुझे एक्सचेंज करना, और हम दोनों एक दूसरे का चेक करके आप मुझे फॉरवर्ड कर देना ईमानदारी से। इससे क्या होगा, आपकी गलती आपका दोस्त भी बताएगा, आपकी गलती आपका दोस्त बताएगा, आपका पेपर मैं भी देखूंगा, मुझे कुछ लगा तो मैं भी सजेस्ट करूंगा, आपको कितने मार्क्स आ रहे हैं मुझे टेलीग्राम पे भेज देना। देखो मैं टाइम निकालूंगा, पाँच से छः एक घंटा में आप लोगों के लिए रिप्लाई करते हुए बैठूंगा, लेकिन उसके बाद नहीं, क्योंकि ये टेस्ट है ना, टाइम का कीमत होता है।
समझ में आ गया। उसके बाद टेलीग्राम ग्रुप में हमारे एक पोल आएगा कि पच्चीस में से पच्चीस किसको आए, चौबीस कितने लोग को आए, तेईस कितने लोग को आए, तो आपको वोटिंग देनी होगी। और पर्सनल में आप अपना मार्क्स और मुझे पेपर भेजोगे। और मैं कोशिश करूंगा यूट्यूब वीडियो के जरिए भी आपको यूट्यूब वीडियो के जरिए भी आपको मैं पेपर दे दूं, और जो पिछले पेपर तीन चैप्टर के लगभग हुए वो भी मैं प्रोवाइड करूंगा। सारे पीडीएफ नोट्स भी मैं आज से देने जा रहा हूं।